क्योंकि पढ़ाई के लिए हम लोग सब कहते हैं, कॉलेजों में कहते हैं, कोचिंग्स में कहते हैं, टीचर सभी कहते हैं पढ़ो पढ़ो पढ़ो, लेकिन कैसे पढ़ें, क्या कैसे पढ़ें कि हमें याद हो जाए। इसलिए आज का जो टॉपिक हमारा है वो ऐसा इंपॉर्टेंट वीडियो, और एक भी स्किप ना करिएगा, तभी इस वीडियो का आपको महत्व समझ में आएगा और पूरा लास्ट तक वीडियो देखेंगे तभी इसका आपको बेनिफिट मिलेगा। तो हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आपका स्वागत है स्पेशल वीडियो में। आज देखिए बेटा, फिर आपके लिए हम स्पेशल एक वीडियो लेकर आए हैं और काफ़ी दिनों बाद हम वीडियो ले रहे हैं क्योंकि कुछ पारिवारिक समस्याओं के कारण हम आपकी वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहे थे। और हम आपके लिए पूरी कोशिश करेंगे कि हफ्ते में टू या थ्री वीडियोस और लाइव क्लास के लिए कम्युनिटी में पोस्ट लगा देंगे। जल्दी आपके लिए लाइव क्लासेस स्टार्ट करने जा रहे हैं क्योंकि आपका ट्वेल्थ 2021 का एग्ज़ाम का रिजल्ट आ गया है और अब आपके पास ऑप्शन आ गए हैं कि कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी की जाए, जिसको देखते हुए हमने ये सोचा कि आपके लिए ऐसे कुछ टॉपिक के अकॉर्डिंग नए वीडियोज़ लेकर आएँ जिससे आपकी पढ़ाई में आपको बेनिफिट महसूस हो। और आपने देखा होगा क्योंकि पढ़ाई के लिए हम लोग सब कहते हैं, कॉलेजों में कहते हैं, कोचिंग्स में कहते हैं, टीचर सभी कहते हैं पढ़ो पढ़ो पढ़ो, लेकिन कैसे पढ़ें, क्या कैसे पढ़ें कि हमें याद हो जाए। इसलिए आज का जो टॉपिक हमारा है वो ऐसा इंपॉर्टेंट वीडियो है जिसको आप पूरा देखिएगा। अगर समय आपके पास ना हो तो समय हो तो पूरा उस समय देखिएगा वीडियो और एक भी स्किप ना करिएगा, तभी इस वीडियो का आपको महत्व समझ में आएगा और पूरा लास्ट तक वीडियो देखेंगे तभी इसका आपको बेनिफिट मिलेगा। तो चलते हैं अपने वीडियो बिना टाइम वेस्ट किए, चूँकि हम हमेशा कहते हैं समय बहुत कीमती होता है। तो आइए बच्चों देखिए, रीडिंग स्किल डेवलपमेंट कैसे पढ़ें। टॉपिक आज का स्पेशल टॉपिक है, आपके मन में बात आ रही है सर कि ऐसा टॉपिक कैसा स्किल, मतलब हम लोग तो ये सोचते हैं पढ़े, लेकिन इंपॉर्टेंट दिमाग में आता है कि हम कैसे पढ़ें, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है अगर आप कोई चीज़ रीड करते हैं तो पहले आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है पढ़ना। तो टॉपिक क्या बना, कैसे पढ़ें। अब कैसे पढ़ें के बाद हम लोग अकॉर्डिंग एक आता है टॉपिक हम लोग का याद, आपने देखा होगा। तो आपको याद नहीं करना है क्योंकि लर्न और रटने में अंतर होता है। हम जब तक किसी चीज़ को रीड नहीं करते तब तक उसे हम लर्न नहीं कर सकते, क्योंकि जब तक कोई चीज़ हमें याद नहीं होगी हम एग्ज़ाम में उसको लिखेंगे कैसे। लेकिन अगर आप ये सोचें कि हम उसे लर्न कर लें, रट लें, समझ लें, तो फिर आप भूल जाएंगे। क्योंकि बहुत से लोग कहते हैं कि आप भूल जाते हैं। तो आपने पढ़ा होगा याद, और याद के बाद एक शब्द आता है, पढ़ा होगा आपने भूलना। तो लोग कहते हैं सर भूल गए फिर से याद करें। गलत, भूलना तो एक भ्रम है। जो भूलना है बेटा वो क्या है, भ्रम। मतलब भूलना कुछ है ही नहीं, केवल आप लोगों को छोटे से आदत डाल दी गई है कि आप याद करिए भूल जाएंगे, भूल गए होंगे फिर से याद करिए। तो भूलना नहीं है, आपका माइंड एक ऐसा एटॉमिक पावर है, एक ऐसी स्ट्रेंथ है जो कभी कोई चीज़ भूलती नहीं है। बस ये होता है कि वो चीज़ आपके दिमाग से हट जाती है। कभी-कभी ऐसा होता है कि अगर हमारे दोस्त पुराने मिलते हैं और कहते हैं आपको याद है बचपन की बात वाली, हम लोग वहाँ पे मिले थे, तो आप कहते हैं हाँ सर याद आ गया, जबकि आप वो चीज़ याद नहीं थी, लेकिन आपके मेमोरी में कहीं ना कहीं स्टोर थी, आपके ब्रेन में कहीं ना कहीं वो चीज़ है जो कि आपके अनकॉन्शियस माइंड में चली गई है। अकॉर्डिंग हम लोग देखते हैं कॉन्शियस, सबकॉन्शियस, अनकॉन्शियस, तो वो चीज़ हमारे दिमाग में है, मेमोरी में है, पर याददाश्त में नहीं है, तो हम लोग सोचते हैं उसको भूल गए। तो इसलिए आपको ये दिमाग से निकाल दीजिए पहले कि आप भूल जाएंगे। और, और चीज़ बता दें, भूलना एक ऐसी चीज़ है, अगर भूलना अगर ना हो जीवन में तो आप कोई चीज़ याद ही नहीं कर सकते, क्योंकि जब तक कोई चीज़ आप भूलेंगे नहीं तब तक आप कोई चीज़ याद कैसे करेंगे। तो दिमाग में अच्छे से बिठा लीजिए कि भूलना एक पावर है, भूलना एक वरदान है, जिसके अगर आप कोई चीज़ भूलते नहीं हैं तो आपको कोई चीज़ याद भी नहीं होगी। जैसे आप एग्ज़ाम देने जाते हैं और कोई टीचर आप कुछ पढ़ाए उसके पहले अगर आपका दिमाग उस समय वहाँ पर नहीं है, आपकी मेमोरी कहीं और है, तो आप जब तक ध्यान वहाँ से हटाएंगे नहीं तब तक ध्यान लगाएंगे नहीं, क्योंकि जब तक कोई आता नहीं तब तक कोई जाता नहीं। ये नियम है, जब कोई जाएगा तभी तो कोई आएगा, जब आप कुछ भूलेंगे तभी तो आप याद कर पाएंगे। क्योंकि इम्पॉर्टेंट ये नहीं है कि आपको टीचर क्या अच्छा पढ़ाता है, इम्पॉर्टेंट ये होता है कि टीचर आपको कितना अच्छा समझाता है। क्योंकि स्टडी के मटेरियल में आप ये जानते हैं हम तभी गेन कर सकते हैं जब उसके आगे हमारा ब्रेन काम कर रहा हो। ब्रेन मतलब माइंड। तो जब करेंगे आप गेन, जब आपका काम करेगा ब्रेन। इसलिए मन में ये चीज़ विश्वास लाइए कि आप अगर कोई चीज़ भूलते हैं तभी आपको कुछ याद होता है, और जब आप कुछ याद करते हैं तभी एग्ज़ाम में आप क्वालिफाई कर पाते हैं। तो इसलिए दिमाग से इसे अच्छे से बिठा लीजिए कि आपको पढ़ना है तो कैसे पढ़ें। जैसे आपने कॉपी पे लिया और आपने ए से शुरू किया और ए से गए बी, बी से गए सी, सी से गए डी, करते करते लास्ट में आप सपोज जेड तक पहुंच गए, जेड। अब आपके मन में बात आती है कि ए पढ़ा, बी पढ़ा, सी पढ़ा, डी पढ़ा, ई पढ़ा, लग रहा है कुछ भूल रहे हैं क्या, फिर से आओ। अच्छा, ए से पढ़ा, बी से पढ़ा, सी से पढ़ा, डी से पढ़ा, ई पढ़ा, फिर कुछ भूलना है क्या, फिर से आओ। ये करते करते आपका टॉपिक्स मन ऊब जाता है और आपको कुछ याद नहीं रहता, क्योंकि आप उसे बार बार रिपीट करते हैं, जो कि गलत है। इसलिए हमने टॉपिक आज नाम रखा कैसे पढ़ें। तो कैसे पढ़ें मतलब उसको रीड करते जाए कब तक, जब तक जेड ना आ जाए, जब तक वो टॉपिक कंप्लीट ना हो, जब तक एक्सरसाइज पूरी ना हो जाए, तब तक रिपीट नहीं करना चाहिए। इसको आप ज़्यादा नहीं, मोर टेन डेज आप करके देखिए इसको, कंटिन्यू टेन डेज, मंथ का थर्ड पार्ट थर्टी डेज होते हैं मंथ में, आप टेन डेज करिए, कंटिन्यू करिए। उसके बाद अगर आपको लग रहा है कि आप भूल रहे हैं तो आप उसको ग्यारहवें दिन हल्का सा रिवाइज कर लें, पर यह नहीं कि आपको रिवाइज करना ही है। अगर आपको लगता है नहीं हो रहा तो आगे करते रहिए कंटिन्यू, इलेवन ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन। पर आपको लगता है कि आप भूल रहे हैं तो आप उससे रिवाइज कर लें, लेकिन ज़्यादा नहीं, जब आपका मन वहाँ से हट रहा हो। और एक चीज़, कभी-कभी ये होता है कि आप बैठ जाते हैं पढ़ने के लिए दो दो घंटे, आपको याद नहीं होता, आप पढ़ नहीं पाते, क्योंकि आपका ब्रेन वहाँ पर है लेकिन आप उसको प्रेशर में काम कर रहे हैं। प्रेशर में बिल्कुल मत काम करिए, आप आधे घंटे पढ़िए, एक घंटे के बाद पाँच मिनट रेस्ट ले लीजिए। अब रेस्ट में क्या करेंगे आप, चाय पी लेंगे गलत, कॉफ़ी पियेंगे गलत, ऐसी कोई लत मत करिए जिसकी आदत के बिना आप पढ़ ना पाएँ। आप पाँच मिनट कोई म्यूजिक सुन लीजिए, आप पाँच मिनट जोक सुन लीजिए, आप पाँच मिनट रेस्ट कर लीजिए, आप पाँच मिनट मुँह धुल के दौड़ लीजिए, आप पाँच एक्सरसाइज कर लीजिए, मतलब फाइव मिनट आप वहाँ से ध्यान हटा लीजिए और फिर आप फ्रेश होके वन आवर फिर से पढ़ लीजिए। तो दिमाग में चीज़ अच्छे से बिठा लीजिए कि जब तक हमें यही नहीं पता होगा हम कैसे पढ़ें, जब तक हमें ये नहीं पता होगा रीडिंग स्किल डेवलपमेंट कैसे करें, तब तक हम कुछ नहीं कर सकते, केवल बुक के कीड़े बन जाएंगे और जीवन में कुछ नहीं कर पाएंगे। क्योंकि आगे वही लोग सफलता पाते हैं जो अपने मन को पढ़ाई के आगे लगाते हैं, क्योंकि सफलता एक दिन में नहीं मिलती। हमने आपसे हमेशा सिखाया है सफलता एक दिन नहीं मिलती, पर अगर ठान लो तो सफलता एक दिन ज़रूर मिलती है। इसलिए दिमाग में चीज़ से बिठा लीजिए कि आपका ब्रेन आपके पास है, आपकी याददाश्त आपके दिमाग में है, और ये चीज़ मन से निकाल दीजिए कि हम भूल जाते हैं। भूलना मात्र एक भ्रम है जिसका अकॉर्डिंग आपको लेके चलना है। जितना हम पढ़ेंगे उतना हमें आएगा और जितना हम कुछ करेंगे उतना जीवन में आगे जाएंगे। जीवन बहुत अनमोल है जिसका कोई नहीं मोल है, लेकिन सभी लोग इस पे दिमाग नहीं लगाते हैं और एग्ज़ाम देने के बाद फिर लौट के आते हैं और कहते हैं कि एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं हुआ क्योंकि उन्होंने ठीक से पढ़ा ही नहीं। तो इसलिए दिमाग में अच्छे से बिठा लीजिए। रीडिंग करने का तरीका जो मैंने बताया, दो चीज़ें, नंबर एक आप किस तरह पढ़ें और नंबर दो आप कैसे पढ़ें। इस चीज़ को आप मोटिवेट करके चलेंगे तो यकीन मानिए एक दिन आप खुद कहेंगे कि सर टेन डेज आफ्टर हम लोग को याद हो गया। क्योंकि हम लोग जब पढ़ाते हैं तो आपको यही सिखाते हैं कि फॉर्मूले एक कभी भी आप रट के मत पढ़िए, केवल समझ के पढ़िए, यानी पढ़िए। पर कैसे पढ़ें उसका वीडियो आपके लिए लेकर आए हैं और आपके लिए लाइव क्लास भी स्टार्ट कर रहे हैं। कम्युनिटी पोस्ट में आपके लिए लगा देंगे और जैसे ही आपकी लाइव क्लास रेगुलर स्टार्ट होगी तो आप लोग नियमित रूप से उसे अटेंड करेंगे तो आपको और बेनिफिट मिलेंगे, क्योंकि आपको जो फिजिक्स का डिपार्टमेंट है, जो फिजिक्स का टॉपिक है, भौतिक विज्ञान की जो चीज़ें हैं, ये बहुत एक विस्तार रूप में है जिसे क्रमबद्ध रूप से आपको पढ़ना पड़ेगा। तो ठीक है बच्चों, अगली क्लास वीडियो जल्दी आपके लिए लेकर आएंगे। और जो हमारे क्लास चैनल में नए हो वो इस अगर उन्हें वीडियो अच्छा लगा हो और समझ में आया हो तो लाइक कर देंगे, अपने दोस्तों में शेयर कर देंगे, क्योंकि अच्छे दोस्त वही होते हैं जो अपने दोस्तों का भला चाहते हैं। और जो हमारे चैनल में नए जुड़े हों वो चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर देंगे, जिससे जैसे अगला वीडियो हम डालेंगे लाइव क्लास आपको नोटिफिकेशन उसका मिल जाएगा। Okay, thank you, have a great day, जय हिंद।
तो बेसिक ट्रिक है, एक तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का, दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूं, पूरा साल मेहनत करता हूं आपके लिए बेटा, ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा नहीं चलेगा।